नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। akansha dubey मामले में लगातार सनसनीखेज खुलासे हो रहे हैं। आकांक्षा का आरोपी समर सिंह कहाँ है, संजय सिंह कहाँ है, अभी तक पुलिस को इस बारे में कोई भी सूचना नहीं है। हालांकि आशंकाएं ये जताई जा रही हैं कि नेपाल की तरफ समर सिंह और संजय सिंह ने अपना रुख कर लिया है, लेकिन क्या सच में नेपाल पहुंच चुका है या फिर विदे-, विदेश के किसी दूसरे कोने में समर सिंह ने अपना ठिकाना बना दिया है, अभी पुलिस को इस बारे में जांच पड़ताल करनी बाकी है। इस बीच आपको बता दें कि कई ऐसे खुलासे सामने आए हैं, पुलिस का कुछ ऐसा बयान सामने आया है जिसके बाद अब सीबीआई जांच की मांग की जा रही है। आज का ये प्रोग्राम इसी पर आधारित है कि क्या akansha dubey मामले में कोई ऐसी वजह थी, कौन सा वो राज था छुपा हुआ जिसकी वजह से आकांक्षा ने अपनी जान ली, और क्या सीबीआई में, अ, सीबीआई के मदद से इसमें बड़े खुलासे हो सकते हैं। फिलहाल आपको बता दें कि हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं प्रज्ञा। प्रज्ञा, बहुत स्वागत है आपका।
जी अंकिता।
आज के प्रोग्राम में चर्चा करेंगे akansha dubey के उस राज के बारे में जिस राज से पर्दा KajalRaghvani नाम की एक एक्ट्रेस ने उतारा है।
हम्म।
आपको बता दें कि KajalRaghvani भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की एक जानी मानी एक्ट्रेस है और उन्होंने अपनी इंस्टाग्राम के पोस्ट पर पहले तो अक्ष-, akansha dubey को श्रद्धांजलि दी, उसके बाद जो बात उन्होंने लिखी उससे ये प्रश्न चिन्ह उठता है कि क्या कुछ बातें हुई होंगी KajalRaghvani के साथ akansha dubey की। और तनुश्री का भी जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। एक साल पहले एक्ट्रेस तनुश्री के साथ भी akansha dubey ने बातचीत की थी और कहा था कि उनके लाइफ में सब कुछ बेहतर नहीं चल रहा है और वो खुद जान लेने की सोच रही हैं।
हम्म।
ऐसे में KajalRaghvani का ये पोस्ट कि तुम्हारा डर सच साबित हुआ और तुमने अपनी डर पर जीत हासिल की, आखिरी शूट में जो नजर आ रहा है, ये जो, अ, पोस्ट है वो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है और ये प्रश्न उठ रहा है कि आखिर कौन सा डर था, आखिर किस वजह से, अ, akansha dubey ने अपनी जान ली और क्या कुछ फिल्म इंडस्ट्री के लोग जानते हैं, क्योंकि पहले आने वाले दिनों में बहुत, अ, सामान्यता से इस केस को लिया गया, लेकिन धीरे-धीरे बिहार की इंडस्ट्री जागरूक हुई, उन्हें पता चला कि अब इस केस में आवाज़ उठानी ज़रूरी है।
हम्म।
धीरे-धीरे पवन सिंह हो, अक्षरा सिंह तो सबसे पहले आगे आई थी, फिर उसके बाद तनुश्री, KajalRaghvani, मनोज तिवारी, अ, खेसारी लाल यादव, निरहुआ, तमाम जितने भी बड़े-बड़े कलाकार हैं उन्होंने प्रतिक्रिया जाहिर की। और इस प्रतिक्रिया से ये सामने ज़रूर आ रहा है कि akansha dubey कोई ना कोई ऐसा राज जानती थी, किसी डिप्रेशन में थी, जिसके वजह से उन्होंने अपनी जान ले ली। लेकिन अब सवाल ये है कि आगे पुलिस क्या कर रही है, क्या कुछ हो रहा है इस केस में और अभी की लेटेस्ट अपडेट क्या है, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को ये बताएं।
देखिए अंकिता, जिस तरह से अगर मैं बात करूं तो तकरीबन पांच दिन से ज्यादा का वक्त इस मामले में पुलिस को छानबीन करते हुए हो चुका है, लेकिन अभी तक भी पुलिस ये नहीं पता कर पाई कि आखिरकार SamarSingh कहाँ है, संजय सिंह कहाँ है। और ये चीज अब परिवार का गुस्सा और ज्यादा बढ़ाने का काम कर रही है, जिसकी वजह से आज हमने देखा कि सारनाथ थाना के बाहर जो मधु दुबे हैं वो अपने पूरे परिवार के साथ जा पहुंची और जमकर धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान जनसत्ता पार्टी के कई कार्यकर्ता भी परिवार के साथ मौजूद रहे। परिवार का सीधे सीधे आरोप है कि SamarSingh को छुपाने के लिए पुलिस ने पैसे लिए हैं। वहीं दूसरी ओर अगर मैं बात करूं तो जो akansha dubey के पिता हैं उनका ये आरोप है कि सिर्फ पुलिस ही नहीं बल्कि होटल का स्टाफ भी SamarSingh को बचाने की कोशिश कर रहा है। कमरे की मास्टर की का जिक्र यहां पर आकांक्षा के पिता की ओर से किया गया। उनका सीधे सीधे कहना है कि जब भी कोई शख्स खुद अपनी जान लेता है तो क्या वो उस हालत में दिखाई देता है जैसी akansha dubey की तस्वीर सामने आई है। आकांक्षा के निधन के बाद जो उनकी शव की पहली तस्वीर सोशल मीडिया पर सामने आई है, आपने भी देखी होगी अंकिता कि उसमें किस तरह से आकांक्षा जो है वो बेड पर बैठी हुई नजर आ रही है। उनके गले में एक कह सकते हैं कि कपड़ा बंधा हुआ है। यहां पर उनके पिता सीधे सीधे उस तस्वीर पर ही अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि मास्टर की का इस्तेमाल करके कमरे को खोला गया और फिर उनकी बेटी की जान लेने के बाद उसे दोबारा से बंद कर दिया गया। हालांकि ये दावा सिर्फ परिवार की तरफ से है। वहीं दूसरी ओर अगर मैं बात करूं, जिस तरह से अब प्रदर्शन करते हुए सीधे सीधे परिवार ने पुलिस पर पैसे लेने का आरोप लगाया कि एक हफ्ता हो गया, आखिरकार क्या कोई भी सबूत नहीं मिला होगा? क्या SamarSingh के खिलाफ एक भी गवाह परिवार के आ, आ, पुलिस को यहां पर नहीं मिला है? सीधे सीधे यहां पर यही कहना है कि SamarSingh को बचाने की कोशिश यहां पर परिवार पुलिस कर रही है और जिसकी वजह से उनकी बेटी को इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। और इसीलिए अब मधु दुबे का सीधे सीधे कहना है कि वो चाहती है कि अब इस मामले में जो सीएम योगी है वो या सरकार अब इस केस को सीबीआई को हैंडओवर कर दे, क्योंकि पुलिस की लापरवाही कहीं ना कहीं SamarSingh को बचाने का काम कर रही है और akansha dubey के केस की जो सच्चाई है उसे दबाने का काम यहां पर पुलिस की लापरवाही करती हुई दिखाई दे रही है। अंकिता
जी बिल्कुल। अच्छा प्रज्ञा, इसमें एक बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि आ, सोशल मीडिया पर ही, मीडिया के जरिए ही मधु दुबे ने योगी आदित्यनाथ से मदद मांगी थी। योगी आदित्यनाथ से कहा था कि सीबीआई जांच की मांग हो, हमारी बेटी को इंसाफ मिले। और ये जो पूरा मामला है ये भी वाराणसी में हुआ, यूपी में ही हुआ, तो यूपी पुलिस की इसमें जिम्मेदारी बनती है।
हम्म।
तो क्या राजनीतिक तौर पर कुछ प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं या फिर कुछ इस बात का खुलासा हुआ है कि राजनीतिक तौर पर परिवार को सपोर्ट मिल रहा है या फिर परिवार वालों के समर्थन में किसी का ट्वीट या फिर किसी ने ढांढस बताया हो, क्योंकि अभी तक सिर्फ फिल्म इंडस्ट्री के लोग सामने आ रहे हैं, जबकि कई मामलों में देखा जाता है कि राजनीतिक लोग भी एक्टर एक्ट्रेसेस के साथ अगर ऐसा कोई हादसा हो जाता है तो वो लोग अपनी प्रतिक्रियाएं ज़रूर देते हैं, श्रद्धांजलि के रूप में तो ज़रूर ही देते हैं, लेकिन इस केस में क्या राजनीतिक ऐसी प्रतिक्रिया सामने आ रही है क्या?
देखिए, यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो अंकिता, कुछ ऐसे गिने चुने नेता हैं जो पहले उसी भोजपुरी इंडस्ट्री का हिस्सा थे और उसके बाद उन्होंने राजनीति में कदम रखा। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूं रवि किशन की, या फिर जिस तरह से मनोज तिवारी ने, जो दोनों दिग्गज नेता हैं उनका बयान सामने आया है। उन्होंने इस पूरे मामले में शोक जाहिर किया है सबसे पहले तो akansha dubey के निधन पर, और फिर जांच को लेकर तो कोई कुछ बोलता हुआ नजर नहीं आया, बस यही कहा है कि जो भी सच है वो जल्द से जल्द बाहर आए। तो कहीं ना कहीं सीधे सीधे देखने को मिल रहा है कि जो नेता है वो बचते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन हाँ, आज प्रदर्शन के दौरान हमने देखा कि परिवार के साथ जनसत्ता पार्टी भी मौजूद रही। हालांकि आखिरकार जनसत्ता पार्टी का मौजूद होने का जो कह सकते हैं वहां पर शामिल होने के पीछे की वजह क्या है वो तो अभी तक सामने नहीं आई है। लेकिन हाँ, अब फाइनली आखिरकार परिवार को एक पार्टी का सपोर्ट मिल रहा है। अब देखना यही होगा कि आखिरकार ये सपोर्ट जो है क्या इस केस की गुत्थी को सुलझाने में मदद करेगा या नहीं, क्योंकि सीधे सीधे परिवार जो है वो इस मामले में अब अपनी बेटी के लिए इंसाफ चाहता है।
जी बिल्कुल, और देखना ये होगा कि इसमें पैसों की लेन देन कितना ज़्यादा सार्थक साबित होता है, क्योंकि तुनिशा के केस में भी दो लाख रुपयों की बात की गई थी, लेकिन इसमें पाँच करोड़ का जिक्र किया जा रहा है और साथ ही उस पोस्ट का भी जिक्र किया जा रहा है जो SamarSingh ने पहले तो इंस्टाग्राम पर की थी एक गाड़ी गाड़ी के फोटो के साथ, फिर उसको डिलीट कर दिया। लेकिन क्या इतने सबूत काफ़ी है, इतनी दलीलें काफ़ी हैं आकांक्षा को न्याय दिलाने के लिए, क्योंकि सबूत न, तो नदारत है, पुलिस के हाथ कुछ भी नहीं है, तो क्या गिरफ्तार कर पाएगी पुलिस इस पूरे मामले में SamarSingh को और संजय सिंह को, या फिर किसी राजनेता या फिर पैसों के बल पर ये जो मामला है वो दब करके रह जाएगा? फिलहाल आज की इस रिपोर्ट में इतना ही, देखते रहे next9life।